फाइनली वैलकम टू पंजाब पंजाब पोलीस यहां पर हमारा स्वागत करने के लिए खड़ी है यह जम्मू कश्मीर का लास्ट टोल प्लाजा था जो आपने पीशे देखा ना बापस है अच्छा और यह जो पीशे मेरे दिख रहा है ना आपको यह वाला डाबा महालक्ष में वैशनो डाबा यहां पर मैंने खाना खाया गाड़ी हमारी गर है सडक हमारा बतन मर गए अगर किसी मोड पर तुक्तिरपाल हमारा कफन अभी अभी जस्ट दूप लगी है यहां पर और अभी मैं निकल रहा हूं ठंडा पानी पेने से भी बाई नुक्सान ही है अपना तो दोस्तो क्या हल चाल मैं विल्कुल बढ़िया और उमीद करता हूं कि आप सब भी बढ़िया होंगे और बढ़िया होना चाहिए तो दोस्तो मेरा नाम है चरंजीत सिंग मैं हूँ जम्मू कश्मीर के डिस्टिक उदुमपूर के ब्लॉक मोंगरी से और मेरे गाउं का न चारी से तो चलो फिर करते हैं इस ट्रिप की शुरुवात लेके बोले बाबा का नाम जहो बोले बाबा की तो फाइनली दोस्तो मैं बाइक के उपर बैठ गया और समान अपना पैक हो गया और यह देखो काका जो बाइया का लड़का है यह मेरे कुछ होनने आया था पर अचली मैं सुशाम को दुकान के उपर था तो जिसकी वज़ा से सामान बगारा जहबो मैंने रात को इकठा कर आए और सुबह मैंने चुछामान चुछाया अब अभी-अभी जश्ट दू कि यहां पर और अभी मैं निकल रहा हूं और बस्कषा ज Those are और मेरे को यहां पर फोने आया था और मैं यहां से निकल रहा हूं किरद Commissioner कि तो फाइनली दोस्तों मैं पहुंच गया मांसर में यहां पर लगिया अपनी बाइक और हबा चल रहे है बाई सुबा सुबा इतनी फास्त और मैंने सुबा सुबा डिस्टेंस कर दिया जी कबर जहां से कैंत कली है और क्यांत कली से दिस्टेंस कबर कर लिया है जिसको मैंने बड़ा दीरे दीरे आया और क्यूंकि रास्ते में मुझे कुछ ड्रोन शॉट्स के यह थे वह भी लिये और फिलहाल यहां से आगे अब मांसर आएगा उसके बाद करिमची और उसके बाद उदुमपुर से अब मैं कर पा रहा हूं कि मैं जम्हू वाले रास्ते से होके जाओं जा फिर बाहर-बाहर होते ही जाओं उदुमपुर से यह जो हो गया शुरूइंट्सर मांसर हो गया और सीधा सामबा जाके निकलो पाइनली भाईयो मैं पहुंचा हूं विजयपुर में और अच्छली यार उदुमपुर से आगे निकलते निकलते उसके बाद पिर मैंने ज़ाब वीडियो नहीं मनाई वह इसलिए नहीं मनाई क्योंकि भाई मेरी जो गोप्रो की बैटरी थी वह भी डाउन हो गई और साथ में जो दोमेल है ना कट्रावाला बहां से लेके बिजयपुर तक भाई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और रोड इतना टूटा है ना मतलब बना रहे है ना उसको तो जाम बहुत और साथ में इतनी मिट्टी है ना बता नहीं सकता आपको आलंकि दोपहर के बजरें बारा और अभी वहाई यहां पर पहुंच आँ मैं बिजयपुर में और अभी के जो फिम्मस पल ले है ना वो खाके फिर में वहां से निकलूंगा फिलहाल 15 मिनट के लिए जहां पर रेस्ट और ब्रंच कर रहा हूँ क्योंकि ब्रेकफास्ट पर नहीं किया है और लंच का टाइम भी हो गया है दूप जो है ना बहुत जादा मातरा में है और यह जो पीशे मेरे दिख रहे है ना आपको यह वाला डाबा महालक्ष्मी वैश्नो डाबा यहां पर मैंने खाना खाया और बाई अभी मैं यहां से निकलने वाला हूँ लेकिन दूप जादा थी पहले मैंने दूसरा वाला लगाया था और अभी मैंने ब्लैक वाला लगाया अब जाके मैं अपनी आंखों को खोल सकता हूँ अब भी तक मेरी आंखे नहीं खुल रही थी आगे से डस्ट आ रही थी और साथ में जो है वो इतनी यादा यार जिसको लू बोलते ना लू चल रही थी कहां पर बैट गें रस्टे में यह पनदे इनों स्याहां यहां पर देक हो म vrij कि पहां पर याव किस व् 7 कप और तक इलव याव दिक्कत हो गbilिया था टेल बंद कर दिया देल वाली टाव्य सब्सक्नावव है यहां से उपर से ट्रेन जाती है और यहां से जलन्दर हो गया 13 1 kmूट दिल्ली हो गई 474 पतान कोट 18 और धारा और अमरिस्तर यहां पर मरने के बाद जाते हैं पता है कहां पर हरी जवार अप्चिरी यार इट क्या है वाई यार इतनी जवर्दस चीज थी नप पिशे वाई मतलब एक पेड के उपर कम से कम 20 पीस वो बनाये थे वाई बनाये इन पक्षियों ने स्पैशल और हर एक पक्षी एक एक बोजले में बैटा था वह यह रास्ते में मिल रहा है पानी एक जगह पर कि अब अब आए अब आए यह यह वाले भी यह मुझे पीसे दिखे थे और यह पीसे से बोड़ रहे है इसको ब्रदर शुक्रिया और यहां पर भी मैं एक मेरे को पेड़ दिखाना बाई तो पेड़ की शाया में बैठ गया वह ऐसा है कि दूप में खड़े होना तो दूर की बात है लेकिन चलना बाइक पर भी चलना बहुत मुश्किल है वाई क्यूंकि इतनी ज्यादा गर्मी इसी हवा आ रही है ना जिसको लू बोलते है ना लू अपनी लेंग्विज में तो वह वाली लग रही है वह इस साइड से ऐसा लग रहा है कि आग जला ही है इस साइड और उस साइड से इतनी गरम जो हवा आ रही है तो वह यूव क्या आपको पता है कि जब हम इस एनेज पोı से हम जंवू से दिल्ली वाली मैं स Job में थोड़好 का भी आता है में लगता है कि यह पंज???? से जाती है थोड़ा सा पार्ण ऐसा आता है कि जब गाड़ी हिमाचल से हो के जाती यह जो जगा है ना यहां से जो left वाँ साइड टर्년 ऑ यहां से गाड़ी जाती है व्याँस अंदर के लिए और आगे से चंबा हो गया वर हो वहां के लिए गाड़ी जवाबो यहां से जाती है हिमाचल के लिए हम यह बोल सकते हैं कि जंबा बाली साइड गाड़ी जहां से जाती है फिर आगे थोड़ा सा आगे जाएंगे हम तो फिर आएगा वहां पर एक जगा जिसका नाम होगा नूरपुर I think नूरपुर यहां से ह यहां से थोड़ा नदर जाओगे ना आपको नूरपूर दिखेगा ताकि सामने एक गुर्द्वारा है वाई गुर्द्वारा साहिब है कुण सा बाला यह पता नहीं है बड़ गुर्द्वारा साहिब यहां पे यह भाई शिप्ची की मोर्थी है यहां पर एक मंदिर है भाई बिशाल मंदिर है बहुत बड़ा है कुण सवाला मुझे नहीं बता तो भाईयो फाइनली मैं पहुच गया वाई एक रूम में और पूरी कहानी बताता हूं कि क्या हुआ मेरे साथ एक्चली कुछ गलत नहीं क्या बोलते उसको रिशी केश यहां फिर हरीदवार जाके रुकूंगा जब मैं चंडीगड में पहुचा तो बहुत दूर है बहुत दूर है चार साधे 400 किलोमेटर का डिस्टेंस में देख रहा था मैंने उसको रिशेट मारा था बाइक को और आज अभी देख रहा था मै साधे 400 किलोमेटर कबर कर दिया मैंने आज का तो मैंने यहीं जोचा था कि मैं आज सीधे हरीदवार जा फिर रिशी केश में जाके रुकूंगा फिलहाल भाई यहां पर मैं पहुचा चंडीगड का एक यहां पर एक बाइपास था तो यहां पर मेरे को एक अंकल दिखे उन तो मैंने बोला कि नहीं अंकल जी रात को दूप कम है गर्मी कम है सर्दी है तो मैं चला जाओंगा मैं उन्से तो आ गया लेकिन 10 किलोमेटर 8-10 किलोमेटर थोड़ा आगे आया तो फिर यार मेरे माइंड में यह चीजे दुवारा से स्ट्राइक करने लगी कि यार अंकल न आए अंदेखे हैं आज फास तो फिर मेरे को एक और बअच उन्हों did उख उन्होंगा कि यहांपर आस जहां पास में यहां गुर्दवारा साहिब हैं गुर्दवारा साहिब का मैं नाभ बूल गया तो वहां पे जाओवा बहां पे आपको रूम मिल जाएगा तो अधा तो तो फिल्हाल आज का ठीकाना अपना यह है कि यह पढ़े हैं बैग शैग और मैटरेस अपना हलांकि यहां पर गद्दे बगएरा पढ़े हैं और यह आगया जी दूसरा वाला बैग और यह मैंने बाइक की यह अपनी बैटरी जो है उसको चार्ज करने के लिए लगा दिया है बैटरी जो है इसको मैनुल चार्ज करना पड़ता है क्यूंकि मुझे यह पता नी चल रहा है कि उसका चार्जर खराब है जा फिर पीशे जो अड़ाप्टर होते हैं उसके बो खराब है जब मैं जाता हूं अजन्सी वालों को पता यह कुछ भी मैंने तीन चार वार उनको है अलेक्रिसिटी चाहिए और वो मेरे को मिल गई यह सबसे बड़ी सैटिस्पेक्शन है बाकि ठीक है बाई पंखा है यहां पर लेकिन घर्मी बहुत ज्यादा है और कोई दिक्कत भी है ठीक है बाई इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर जुरूर करना बाकि मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई शबाख है